कुद्रत का करिश्मा कभी कभी अपने अजीबों गरीब रंग दिखाता है ऐसा ही एक अजीब किस्सा आस्था और धर्म की नगरी प्रयागराज के करेली थाना क्षेत्र के जलालपुर का है जहां पर सर से जुड़े हुए दो मोह वाले गाय के बच्चे का जन्म हुआ है जिसके बाद आसपास के गाव के लोगो द्वारा उसे भगवान का अवतार मानकर पूजा अर्चना करना शुरू कर दिया गया है करेली थाना क्षेत्र के जलालपुर में गाय द्वारा एक बच्चे को जन्म दिया गया जिसका पूरा शरीर तो सामान्य है लेकिन उसके दो मुह है जो की लोगों के बीच कौतोहल का विशय बन गया है दूर दूर से लोग बच्चरे को देखने आ रहे हैं एवं कामधेनों गाय माता का अवतार मानकर पूजा अर्चना कर रहे हैं जलालपुर निवासी मानिक्चन निशाद के घर हुए इस अद्भुत घटना से लोग आश्चर्य चकितो उठे इस विशय पर मानिक्चन निशाद का कहना है कि उनके घर पर जन्म लिए इस अद्भुत बच्चडे को देखने के लिए दूर दराज से लोग चले आ रहे है एवं भगवान का अवतार मानकर इसकी पूजा अर्चना कर रहे हैं क्या हुआ है और क्या कर रहे हैं दोकान है इसका बच्चा है गौरतलब हो कि यहाँ कोई पहली घटना नहीं है कि इस प्रकार के अद्भुत जीवों या मनुर्श के बच्चों का जन्म हुआ हो इससे पहले भी कई बार इस तरह की घटनाओं को देखा गया है जहां पर छोटे से बालक की हनुमान के जैसी पूँच आपस में जुड़े लोग एवं कुटों के विडियो पहले भी कई बार वाइरल हो चुके है लेकिन इस बार धर्म और आस्था की नगरी प्रयागराज के जलालपुर गाव में इस प्रकार की घटना को देखकर ग्रामीन काफी उत्साहित है हुआ है